शुद करके सब्वे खर्माने सोजमा है दूसरी बार आपके इआ द्रहाँ के विराखना देरी आया पीछमर आया फ़र आपसे मैंने कुछ बाते त़ी देश की आज़िखस्चती के बारे बन Sum के आज़िखस्चती के बारे बन Sum आज आप से एक गली बाद केरना चाहता हूं तो पिछले पाक्ष्य महिदों में इस देश की सामने प्यादा हुई हमारे देश में पिछले पाक्ष्य महिदे में एक घटना घटित पुई अर उसके गाद हमारे देश के ऊपर कली तरह की परिस्थिया पहिदा हो Chiya माई के दिने में भारत की वहिजादिकोंने 5-95% किये तो अमरिका की सरकार में भारत के उपर आज़िस पादम दे लगाती और अमरीका की सरकार में भारत के उपर आजिक पादम भी लगाई उसके बाद जापान की सरकार में भी भारत के उपर आजिक पादम भी लगाई अमरीका और जापान के बाद दुनिया के बहुत सारे देश है जिनोंने भारत पर आज़ पाव 1917 लगाने की घोशुषा bound बहुत सारी संसाचे हैं दुनिया में अंथर् आज़ तरवद जिनोंने भारत के खिलाख पावंदी लगाने की बात रहना शुरू उपर दो जिन पंसाओं को इस मामले में बात कहने की कोई जरूरत नहीं थी उन पंसाओं ने भी भारत के ऊपर पावन्दी लगाने की बात भारत की पीका करने की बात भारत पर आलोचना करने की बात थी हचानल से अर्था क्या हो गया कि दुनिया में इतने बड़े पेहनाने पर एक अधीफ सी हर्चर हो गई वारत के बैभ्यानिकों है अगर पांच आणजिफ परिक्षण किये तो क्योंकि पहली बार तो ऐसे आणजिफ परिक्षण हुए रही ते पूरी दुनिया में अगर ये काम पहली बार दुनिया में हुआ होता तो शायद इसे करे की हर्चर होना स्वाभवित होता इस तरह के आर्ट पार चुक ह्यां पहुत ही हैं और इस पहली पार तो ऐसे आर्ट पार होगे हैं तो फिर अजानज सी क्या बात की जो अमरीका में इन आंजित करिक्षणों पर इसना जादा भंगाना अस्का है और हमारे भारत के विपर हमें आंजित पावजी दरे इस राजिनी को समझना पहुचत लगनी कि देखें आज जिन अंतराक्ष्ट्री माहोल में हम पहे रहे हैं जी लगे हैं पुर अंतराश्त्री घामुल को स्मिय कले लिगना हम हावारिदेश्टी से अपने राश्र की रक्षा लतर्में实 सके इतर्वे हैं कि इता हुए कि अंतराश्ती से इस तरबर को भैसा उयसे हो आपी, अन्के बारे में बहुत दम्हें का ओने और विचार करना चेलिए अपने राष्ट की दरश्टी हो अब बात समझ में आने है कि अमरीका ने यह आज से पादती लगाई जापा ने यह आज से पादती लगाई भारत सर्कार के उपर तराम करेटा रवाव पास उसके तीशे पंक्तर से आता आज के अर्बार में एक बहुती बुई ख़बर है शायद आप में भी पढ़ी होगी तब यह से जबसे मैं वो ख़बर पढ़ी है मैं बहुत अशान की बारत के बदान गंदी शिरी अटली जादी बास्टी जी का इस बयान है उसमें उन्होंने कहा है कि हम CTBT पर हटाक्षर कर देगे अब सक पिछले 50 साल से भारत का ये द्रव निश्य रहा है कि हम CTBT पर और NBT जैसी संधियों पर हटाक्षर नहीं करेंगे कि इस बदान जरूप में हमारा CTBT से कोई विरोध नहीं है ये और भी खतरनाफा अब सक 50 साल से अमारा सैध्धान्तिक विरोध ही था CTBT और सैध्धान्तिक विरोध क्या था सैध्धान्तिक विरोध ही था कि CTBT की नाम की संधी एक ऐसी संधी है जिसमें जिनिया के अमीर देशों के पास हर सहे का परमानु धत्यार रटने की खुली छूट है और गरीज देशों को परमानुप परिच्छों करने की भी छूट नहीं मारे हबारे जैसे गरीज देश हैं जो पूरी दुनिया में वो अनुप परिच्छों भी नहीं कर सकते हैं लेकिन अंडिका, चीन और फिर फ्रांक, फिर ब्रटें और रूस जैसे जो देश हैं, वो ना सिर्फ अनुप परिच्छों कर सकते हैं वनकी आनुप खतियार बना भी सकते हैं इसकी कुई छूट है CCBT नाम की संधी तो पिछले कई वर्षों से भारत में जो विरोज हो रहा है CCBT संधी का वो इसी बहुत पर हो रहा है कि हम ऐसे सिर्फान्स को नहीं मान सकते जिसमें दुनिया के कुछ राष्ट्रों को विशेश अधिकार दिया जाए कि वो अनुपम बना सके हैं और बाटी सब राष्ट्रों को कोई भी अधिकार नहीं दिया जाए कि वो कुछ भी हत्यारों का परिश्ण ना करेंग किया माननीय श्री अटल ग्यारी बाच्ट्री जब विपक्ष के देता थे और श्री इंदुकुमार गुजरारी स्टेश के प्रधान मंत्री थे तो उनका पार्लेमेंट में भाशन सा जिर्ड़ गंते का जिश्री अटल ग्यारी बाच्ट्री ने कहा था कि ये परमाणों भेदभाव की नीती हमको मन्जूर नहीं है और आज अचानक से सरकार ने इतनी बड़ी पलटी खाई है कि आज की अख्वार में मुनें स्टेट्मेंट कर दिया कि हम अख्ताक्षर कर गई अब समझ में आ रहा है कि अचानक से मई में जो अनू परिक्ष्ण हुआ और उसके बाद अमरीका जैसे देशों ने जो दवाव डालने की राजिनी की शुरू की भारत के ऊपर जो आरफित पावंदी लगाकर सरकार कर दवाव डालने की नीती शुरू की उसमें भारत सरकार अठत गई और अमरीका के सामने अब भारत सरकार सरेंडर करने जा रही है आज एक दूसरा बयान और रखवा इनका नाम है श्री ज़स्वन सिंग वो बाची कर रहे हैं अमरीकी सरकार के एक सचिव से उसका नाम है स्ट्रॉप तॉल्बो स्ट्रॉप तॉल्बो बहुत निवन इस्तर का अधिकारी है और भारत में ज़स्वन सिंग की केम्रिय इस्तर के मंत्री इस्तर के लगती है उबाध्यक जो होता है युजना आयकका तो केम्रिय इस्तर का मंत्री होता और स्कॉप्स आंबो अमरीका में एक अंडर सेक्रेटरी लेवल का अभिगानी है तो सबसे जागा अफमान जिनक को ये बात है कि भारत के केंड्रिय इसकर का मंत्री अमरीका के एक निम्म इसकर के सखिव के साथ बाचीश में लगा हुआ अगर भारत करकार के मंत्री श्री जद्वन सिंधी जो मंत्री के हर्थियस से वहाँ पर है फिर जो जना आयों कि वो पाधिश के हर्थियस से नहीं है वो अमरीका के रख्षा मंत्री के साथ बाचीश करते तो आपको में ज्याती है कि एक मंत्री मंत्री इस तर पर बाक्षित करवा है लेकिन और जद्वन से इंधी का भी जो कहना है वो इसी तरह का कि अब हुंको CCBT पर हताक्षर करने की बात मान देनी चाहिए इन इबात वो चाहते हैं जो हुंके बयान में है कि अगर अमरीका कुछ तरह की टेक्नालोजी देने के लिए हमको तयार हो जाए तो हम CCBT पर हताक्षर कर दें यह सबसे बाद रुखा के कौन काम होगा अगर भारत सरकार इसको करती है अब यह वाक्ते भर में अदर्द देना है आज के बयान से असा रगता है कि मांदी श्रीक अतल जाही वाजपेई भी देश यास्ता के लौके लिए अगरी युनाइटेट नैशन्स के जो जनरल उसम्बी का सेशन है उसमें भाशन देनी के लिए हो गए है हो सकता है वही पर हताक्षर करत है आज क्या हो सकता है उसके एक दो दिन आगी पेश है हताक्षर कर एक गाजने के दुरवर्टना में मानता हूं गैज करार का हताक्षर होना 15 दिसम्ब 1904 को और उससे बड़ी दुसरी दुरवर्टना में मानता हूं CCBT पर हताक्षर होना जो अगले कुछ दिन में होगा तो इस बात की वर्भीता का अध्यन हम सब को करना होगा कि आखरकार इनकी मजबूरी क्या है कि कौन से दवाव में काम कर रहे बारत करकार के ऊपर दवाव किस तरह की और बौखला हाट किस तरह की और इसमें से बाहर निकलने के लिए हमको कोई रास्ता सुझाई देता है दिखाई देता है मेरा आख से विनवर निवेदन है कि आज से ही बहुत बड़ी संख्या में हिंदुस्तान के प्रधान मंतुरी के पाफ अजारों लाथों पत्र पहुँचने चाहिए कि हम देश के लोग नहीं चाहते कि आप CTBT पर हस्ताक्षर करें हमने आपको प्रधान मंतुरी बनाया लेकिन इस बात के लिए नहीं बनाया कि आप CTBT जैसी संदी पर हस्ताक्षर करें कम से कम जब तक पार्लेमेंट इसके लिए आपको परमीशन नहीं देती तब तक आप CTBT पर हस्ताक्षर नहीं कर सकते हमारे यहां इसकती शायद बैसी हो रहती है जैसे पाकिस्तान में पाकिस्तान का प्रधान मंतुरी नावा शरीक कुई तरह से अमेरिकन दलाओ में सरेंडर कर गया है प्रस्ताव भी पारिज करवानी की कोशिश थी जो दुर्भादे से पारिज नहीं हुआ क्योंकि पाकिस्तान की पार्लेमेंट में जितने एंपीज बैठे हैं वो सब इसके दिरोदी है और वो प्रस्ताव पारिज नहीं हुआ लेकिन पाकिस्तान का प्रदान मंत्री चाहता है किसी पीटी पर अस्ताव करना चाहिए यही इस्ति भारत में भी हो करता है हो करता है भारत के प्रदान मंत्री चाहते हो किसी पीटी पर अस्ताव करना चाहिए लेकिन हवारी फार्मेंट में अगर ये प्रस्ताओ आए तो मैं सौटटा विश्वात से कह सकता हूं कि इस पर होग नहीं बड़ेगा हमाद हमाद होगता है भारतिय जिम्ता पार्टी के बहुत सारे स्वान को जिसके गिरूप में पोड़ आज़े हैं कि प्रस्ताओ पर फार सश्कार मेंसे लिजित हैसित में पर हैसित से आपके पंड़न की हैसित से इस गाओं के धूसरी पंशाओ की हैसित से हजार, दोगजार, पाचप घजार, दवजार, जितनी चित्मित शतियां भिजभवा सटें प्रौदामनुक्री के हा। में पुर्दान मंद्वी की कारिया ले में यहां से टेलिग्राम जा सके ताकि सरकार को इस बात का दवाओ करना चाहिए कि भारत के लोग इसके अमरतन में नहीं हैं और उनको यह बात का अंदाजा लग जाना चाहिए कि अगर हमने यह गलती की तो इसका भूतान इस देश के लोग हमको करके दे देंगे माने इस देश के लोगों को यह भी दिद्व करना होगा कि वो राश्ट के साथ हैं या सरकार के साथ हैं ये ऐसी संपक्टाखी घड़ी है इसका में देश के सांथ अब राश्ट को चुनना है या सरकार आइस कुछ न meow जान मेरा की सरकार है कुछ नहीं राश्ट रहों सरकार आती हैं सरकार जाती हैं इस लिए राश्र की कीमत पर कोई भी संझवता हो नहीं लगता और राश्र की राजिनाइटी संप्रपता पर कोई संझवता नहीं है इसमें दो तीन बातें बहुत ही भिद्वाव कोई हैं एक तो मैंने आपसे बताया था कि सबसे पहरी बात जो भिद्वाव की है कि भारत जैसे राश्र करने पर पूरी पावंदी लग जाएगी और अनुपरीच्छन करते में पर पावंदी लग जाएगी तो आडवे खट्यार बनाने पर फुरी पावंदी लग जाएगी। आप जानते हैं हमारे परेश्रीयों के पाव आडवेफ़ खथ्यार है हमने सिर्फ अनुपरीशनल किया था जारे और तेरे महीं को अनुपम अभी तक नहीं बनाया वैज्यानिकों का ऐसा मानना है कि अगर सरकार कर्वीशन दे तो शायद 400 अनुपम हमारे वैज्यानिक अधिये पांस-तास वरशों में, दस वरशों में बना करें लेकिं बनाया भी सकेथि लिए जबसे हमारे ग्रोस में चीन है जिसके पास 46 अनुपम है हमारा प्रोस की रूस है जिसके पास 715 अनुपम है हमारे जाब नर्दीख है बहुत नर्दीख ननीख तो नहीं है लेकिन भृट्य cirrlip 지urp Mensch Pic बंड़ अमरीजह के वासे के पास अधीदन को विव्य कंग अधीन कंग हमिच्छ को चाहाते हैं प्रांस चाहता है तो बविश में किसी खत्रे में हम सब करते हैं और आप जानते इस समय चीन की दोस्ती पाकिस्तान से बहुत अच्छी है चीन और अम्रीका जबी चानी में पाकिस्तान को अहां वे खत्यार उत्लम से कर आई है कि जब जब हमारा पाकिस्तान से जग्ड़ा उब हुआ है अमरीका पाकिस्तान के वरात है और हमारे देश की सेनाव में बंगला देश बनाने का अभित्रम किया था क्यों किया था क्योंकि बंगला में समस्थ्या पैदा हो गई बंगला देश की सरणाथी भार भार से बंगला में आए थे एक सरोर से जाला लोग बंगला में आ चुके पूरी अस्विवस्था चौपट भूना शुदू हो गई तो बंगला के मुख्य मंस्वी के लिवेजन पर और इस देश के तमाम दूसरे बड़े निताओं के लिवेजन पर श्रीमती इहरा कांदी ने उसमें हद्तक शेट किया और बंगला देश को बनवाया ताकि हमारी समस्या के लिवेजन दुदुदू के लिवे बंगला देश बनाने का बंगला देश के बंगला देश लिए तहले जब पाकिस्तान की तरफ़ से आपकरमट हूँ अनिए में पाकिस्थान्मान का फुरी ताध्ल देस्ट जवाब दिया था। संद्टी तब लेकी पूरे पूरी से पाकिस्थान की समय मुट्रे था। acialismानल ऐनु सिर्फे समय कोई बैस वाकिता सा था हत रहत हाई नहीं था। कि ela जमान सरोगर जो हमारे देश का ठी प्रिस्तान ही आँ CHIN के ववगे में हैं अगर वह जाना पड़ता है तो CHIN की सरकार से हमको बीदा लेना पड़ता है यह बहुत ही शर्ण की बास है कि अपने धेश के एक बड़े प्रिस्तान में जाने के लिए मुझे चीन की परकार से बीजा लेना परता है ये 72,000 बन किलो मीटर का इलाथा चीन के कभजे में है 1962 से उस समय दी अमरीका ने चीन का समर्थन किया था हमारा समर्थन नी किया और उसके पहले उनी को 48 के ताल में उनी को 47-47 में जब आजा भी मिल रही थी उसके तुरण बाथ पाकिस्तान की तरफ से कवाईलियों का जो आकरमन हुआ था इस देश पर तब भी अमरीका ने समर्थन पाकिस्तान काई किया था भारत का नी किया तो यह अमरीका हमेशा से पाकिस्तान समर्थक रहा है वो याज की बाती है और हमेशा से जो देश पाकिस्तान समर्थक रहा है गल पाकिस्तान को फिर वो मदद दे सकता है पाकिस्तान इसलिए CTBT पर हथाक्षर करें या ना करें उनके लिए ये बिलकुल महस्तु कुन है क्योंकि पाकिस्तान की सरकार को अगर वो CTBT पर हथाक्षर कर दे तो भी अमरी का दे मदद मिलेगी नहीं करेगा तो भी तो मिल को रही ही अभी अम्री की सरकार में पाकिस्तान के ऊपर जो आर्टित पावंदियां लगाई है उन आर्टित पावंदियों वो अम्री की सरकार राप अप लेने जा रहे हैं पाकिस्तान में गेहूं बेजने के क्योंकि वहां लोगों की भूख से मरने की रोपना है चुरू हो गए तो अमरी की सर्टार भी आज इस पावंदी हता कि यह हुँ बेचे की पाकिस्तान तो सर्टार कुछ दूसरे सामाज भी पाकिस्तान में बेचे जा तो अमरी का तो पाकिस्तान भी हमेजा से मदद करता रहा कोई आज की बात नहीं है इतली है पाकिस्तान की सरकार CTBT पर स्ट्रक्टर करती है नहीं करती है उससे भारत को कुछ लेना देना नहीं है भारत को अपने हिसकी बात पहले सोचनी है और अगर एक बार हम इसमें एंटर कर गए तो यह CTBT एक ऐसा agreement है जिसमें बाहर निकलने करा सकता है गैट करार को कम से क लोटिस देकर हम गैट करार में से बाहर आतके हैं लेकिन CTBT की संदी को जितना मैंने पढ़ाया और जाना है उसमें से बाहर निकलने का पुरी रास्ता नहीं है एक बार अंदर गुद गए तो हमारी पूरी की पुरी पुरतीकल सौरे में सी सरेंदर हो जाएगी और हम चोट अमरीका तरवियो नहीं और अप्तृतिकल सूडान और सूर्ट अवे दोनों आई गिराने के बाद सूड़ान। इतनी तेजी के साथ अम्रीका के खिलाव हवा पैदा हुई है कि कभी भी सुदान और अफ्टान विलकर अम्रीका पर आक्रमन कर सकते हैं इस दिल लाहिर नाम का आदमी जो इन्यों है करोर पकी है अरफ पकी है जिसके पास पैट्रो डॉलर बहुत बड़ी मात्रा में हैं उसमें घोशित कर दिया है कि अब तो अम्रीका मेरा दुश्मन नंबर एक है और मैं बता दूसरा कि अम्रीका रहे का से नहीं रहे तो यह दे आधि माड़िए तब से इराफ को खिलाफ है एंही अम्रीका के इरान भी खिलाफ है इरान और इराफ के खिलाफ हैं वह मुक्य का इस मौके का इंचिनार कर रहे हैं कि अम्रीका को सब्सक्राइए ये दोनों के शुकी है खिराफ में अमरीका के, कि अमरीका के कारण इन दोनों देख्णों को उस्तों की तरह दे राणा मुझा दस्ता अमरीका ने दिना में पर भोखा दिया था, ये नाम और इराक को दोखा क्या था एक बार 1980-1990 के साज की बात में आपको लगा है अमरीका का एक बहुत बढ़ा अख्वार है उसका नाम है वाशू गटन पोख तो वाशू गटन पोख नाम की अख्वार में 1990 के साज में एक ख़ब चप लेजिस थी और खबर ये थी कि एरान और इराक के बीच में एक बहुत बढ़ा इलाका है रेजिस्तानी जिसका नाम है शत अल अरप व्य Kun outdoor रेजिस्तानी इलाका है उस एक रेशुपा हुआ है अधि होकिल के अभी इराप कि आज़ी पर केचा है कि यहां पर शेच्चुपा हुआ है तो जो इलाटा है शर्द कि वब्र हैं और लकिन वाहां कोई। कर दिया कि हम तेल निकालेंगे कि पहले शांती था वहां पे कोई मुश्किल नहीं थी कोई धगरा नहीं था लेकिन जैसे ही एक खबर चपी तो तुरन धगरा बढ़ गया और दोड़ों देशों ने का ये मेरा इटाकर ये तेरा या फिर ये धगरा युनाइटेड नेशन्स काउंसिल ने अम्रीक लोगों की मदद दोड़ दिया गया तो अमरीका कश्रास कि यह वापस में लड़ेंगे तो उनके पास हथियार को है वह थियार अमरीका से फ़ीगे अमरीका को अपने हथियार बेशने, अमरीका को अपनी बंदू के बेशने, अमरीका को अपने हवाई जहाद बेशने, अमरीका को अपने बंदर्शक विमान बेशने, तो अमरीका को तमाम से रहे के हथियार बेशने से, क्योंकि अमरीका दुनिया में हथियार बनाने माला सब अब आश्यार क्रेंगे कि अमरीका की पूरी की पूरी एकॉनोमी है उतका दो दिहाई हिस्ता हजियारों की विक्री में लगा हुगा तो सौद पर्दम में तो 75 रुपए का उत्पादन हजियारों का है 50 रुपए का उत्पादन बाटी का माना तो दो दिहाई रस्म्यवथ्था ि थाउं की दो दिहाई से भी ज़ावा अधियार की उत्वालतर में लगी हुई हथियार funded करता है अमरीका लें हथियार बिखने भी तो थाही। तौ अभी बिखते हैं जब दुन्या में वेड़ानियार होती है जिर्द होते हैं तो अम्रीका हमेशा पर यह कोशिश करता रहता है कि दुनिया में समय समय पर हुद्ध होते रहें ताकि उनके हज्यार बिखते रहें 1945 का जब दूसरा विश्यूद खत्म हुआ था तो अम्रीका और यूरोप के देखों में आपस में एक संदी करी थी और वो संदी का नाम है लो वार टैक्ट माने चाहिए इसका अम्रीका और यूरोप के देश कभी वी एक दूसरे पर युद्ध नहीं करेंगे आप जानते हैं कि दूसरा विश्यूद यूरोप की ददीन पर यूरोप की दढ़िवाद जिसमें फ्रांस वर्बाद हुआ जर्मनी वर्बाद हुआ बहुप सारे दूसरे देश वर्बाद हुए तो हमार दोने पनने कि हमसे कि अंपातमें घ्रतिन के कि अधरी कि अधरी ङरुटीने कि हैайте effectively ईर्वी ची यॅजय अंतधी के यहांद समय कई कि चोछी एक हमस्यात्त तों और में डिलमार quई अला फ्रेग तो पैदागी से यह संदी बरावर बने हुई है तो अब यूद्ध कहां हो पक्ते हैं तो इसलिए दुन्या के दरीज देशों में यूद्ध करवाओं तो अब इसलिए दुन्या के दरीजों में यूद्ध दर्वादा रहता और वो उसने करवाया इरावर इरावर के दिश्न के तरहते सेव की ख़बच रपाकर और बाद में दोड़ों देशों में यह पैसला किया कि अभी इस सेव को लिकालना है तो ओन इसका मानिक होगा इसक और दोनों देश लड़ करें आप आत्यार होगा हाँ कि बुर्रामों में सूच की हथियार वचाने हों तब हथियार चड़ लाए तो अमरिका ने फिर क्या कहा इंदोनों देशों से इल्भाया भी शांती करनों उस बैटिट में चौदरी अमरीका बन गया और दोनों देलों के प्रहान मुंत्री और राक्षपती को सामने मिठा कर बोला कि अभी भाई लड़ते क्यों हो आपको तेल ही चाहिए ना पहले युद्ध करवाया जब हत्यार खत्र लो गए तब शामसी की बार और उसके बाद हो गया पैसला पैसला यह हो गया कि ठीच है जितना तेल निकलेगा उसने से आजा हिराक लेगा आजा हिरान लेगा फिर परेशानी इस पर आई कि तेल निकालेगा हूं तो अम्रीका ने कहा कि ठेका मुझको दे लो मैं निकाल दाए और एक अम्रीकी कमपणी ने उसका नाम है एक्सॉन उसको ठेका बेगा अब आज देखें रूरीका ने किस करें इस निकालेगा ने इन इसको मिद्लीट किया दोनों देशों को कि लड़वा लिया हतियार देखें फिर ठेका भी खुद लेगा अब एक्सॉन कमपणी ने सेव लिकाले का काम शुड़ किया तो एग्रिमेंट ये तख लिया पहले ही कि हमको एड़वान को पैसा शेही है तो दोनों देशों के पार हो गया दो सार हो देखें आद दो सार इसमाज कमपणी ने कह दिया कि इस पूरे इलागे में कहीं भी से अमरीका जैसे नावराई देश की चक्कर में पसकर पूरा अबाज करने एक अधार के युद्र में इलागे इरान भी अमरीका के जिलाग के इलाग के तो दुबारा थे 1990 में जर्ड़ इराग के उपर आतरमार किया सा अमरीका ने और 28 देशों ने मिलकर अश्ती इलाग इरा जब भी जो होता है तो अंतराश्ती कानुन है कि इस्कूलों पर बम नहीं गिराए जाएगा और धार्मिक इस्थानों पर भूम नहीं गिराएगे लिए और 80,000,000 इराथ ही मर गए तब से इराथ में फैरंकर अमरीका असमा देवर है और इराथ की राश्रपती भी बहुत अमरीका देवर ही तो अभी हालात ऐसे बन रहे हैं कि यह सब यह सब गर्ष देश शायद एक ना गो जाएं अगले इस साल करें और अगर यह एक हुए तो हो तकता है यह जंग कर पर साइब अब यह जो आर्शिक राजनेंटी किस्तिमिया पैदा हुई है उनको ध्यान में रखते हुए मैं बता रहा हूं कि हो किसका है मरी 1909 में इसको कारण यह है कि यह गल्फ देशों में एक होना शुनू कर दिया जिस दिन सूडान अफ़वालिस्तान और लीविया औ और उनका एक देश है साओधी अरग में इस समय अमरी की सहनित पड़े हुए हैं जिस दिन साओधी अरग की सरकार में तर्फला किया कि हम अमरी की सहनिकों को अपनी जमीद पर नहीं रहने लेगे उसी दिन युद्र शुव हो सकता है बस देर अब इसी बात की है कि साओधी कि सुवादी पर अब दूसरे कार में वह है कि एक तो यह गल्स देवों में एकता हो रही है दूसरी तरफ जन्वरी निन्यानवे के बाद यूरो गूर्वर नाम की एक करंटी आए यह अंतराश्टी बदा आए यूरोप के बाहर देश शेख हो गए उन्होंने कॉमन यॉर में उसमें शामिल लए प्रांस है, जर्मनी है, आॉलणे है, स्वीडन है, स्वीजटे बेंड़ देश एप हो रहे अपनी और फैस्टी खडम करेंगे और एकी करंसी चलेगी पुरी दुन्या में यूरो डॉलर जन्वरी में आजाएगा, उनीसों लिद्नाविन और महीं उ और यूरो डॉलर का दाम निश्यत रूप से डॉलर से मेंदा होगा, यूरो डॉलर मजबूत होगा, डॉलर कंदूर होगा, क्यों होगा, इसलिए कुछास्ताइब, तो अमरी की सरकार में इंफ्रेशन किया हुआ, इसलिए डॉलर को तो ने मैंटेन करते रखा, और अभी इस मजबूत होगा, डॉलर कंदूर होगा, और डॉलर की कीमत गिरना में सब्सक्राइब, यूरो डॉलर कंदूर होगा, तो अमरी का आगा, फिर संकट बढ़ेगा, और हो सकता है, अमेरिकन उक्री सब्सक्राइब इसी इस्तिती में अर्वाक लाएगा और इधर यह गल्व में एकताबोना शुरू हो जाएगी और हो सकता है कि युद्ध शुरू हो इसी गल्व में कहीं किसी इस्थान से हो सकता है इस्राइल युद्द भूमी बने आपके बार पिछली बार फ्रांस बना था युद्द भूमी सेकंड वर्ड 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 में हो सकता है इस्राइल युद्द भूमी बने और हो सकता है लाखों लाखों लोग उसमें मारे जाने और वैसी परिस्क्किती में हमको हमारे देश की सुरक्षा की बारे में सोचना होना इस Subnitry से बिचाक करना और इती है मुझे लगता है कि यह CTBT पर हस्ताक्षर करना देश की सुरक्षा के साथ खिलवाव रखना CTBT जयसी संथी पर हस्ताक्षर करना भारत की राजिना के संप्रवता को गिर्वी रखना है और ये काम नहीं होना चाहिए हमको तमीच्छा भी कर देनी चाहिए कि किस तरह के दवाओं में इस समय हम भज गए हैं आप सोचिए ज्या से दवाओं आए हैं उसी में तर्टारों ने सरेंडर कर दिया इसके जादा दवाओं अगरा के तुसे क्या होगा और मुझे लिखाई दे रहा है कि कि तरह से भारत के राजाओं ने अंग्रेजमों के सामने सरेंडर किया होगा ऐसे ही हुआ होगा आज के राजा जिस तरह से सरेंडर कर दाने अंग्रिका के सामने ऐसे ही महारत के पुराने जवाने के राजाओं ने सरड़ किया हो गाने तो शायद अपना हिजिहाद फिर दोब्रा आगा है अपने आप और मुझे रहता लगता दुनिया के बहुत सारे बड़े बड़े अर्टशासरी ये गंबीर बात कहते रहे हैं तो शायद भारत का इजिहाद अपने आपको दोरानी की इस्ति में है ऐसी परिपिजी में आपको कम दिंसा से सुचे और हमारे देश्टी इस्ति तो बहुत ही जहिनी है इस घ्रश्टी से कि हमारे उपर किछले हजार साल में बहुत आख्रमन हुए आजदी के बात को मैंने ब अध्यविश्टा शुरूब से उए एक प्रोब ही मूश से नहीं सो चेक्पर का आवकर अश्टी Cum bourण था लेकिन 1965 का अश्टीria म्गारत के उपर दिना हमारे तोनिस से अन्हारी स्था अश्यपन शाह से अपरे होएं सब्सक्राइब पर नियुक्त करें और बातिवी सदाफ़ी पे लेकर घंस्मी शथाफ़ी तक मौहमत बिन काथ इसीं के माध किर महमोरि व घंस्मी के बास, मैं ढटाफ़ी के लिए तो आक्रमत की नगा पतर। भयां इंकर परदेशी आक्रमन इस्टेश पर हुए हैं, दजबी शताफ़ी के लिएकर चौदी शताफ़ी के लिए और चौदी शताफ़ी के लिए और चौदी शताफ़ी के लिए तो दो तरफ से एक साथ आक्रमन हुए, एक तो मुस्लिम आक्रमन का हमारे देश पर चड़े दूतरी तरफ पे उर्टगान की भूते हैं हमारे देशा है वारत को डिनामा आया वो आक्रवाणी करने के लिए आदा है भारत की खोज करने नहीं आदा यह बहुत गलत बात है जो भारत की जहाद में पढ़ा ही जाती है वारत की खोज करने लिए आदा वो भारत की खोछ कर कहसे सकता. भारत तो वास्कोर डिनामा 5,000 पहले से हैं दूनिया. तो जो य Watch 5000 हाँ पहले से दुनिया में उपास्तित है, उसकी खोछ करकर सकता ही कोई? फोत तो उस बात की की जाकी हैं जो कहरती ही। के बहुत में सभारा थी हमाद को शुश करने आया रूप में आया आ कि आन्मान करने तैक्षा सब्सक्राइए लेकिन का विसे रखा पंडी को भारइश और आट कर अट्रमान कर सकता है या रूज की जमीन इस्केमाल की जा सकती है भारत-पर आत्रमन करते ही है वह स्पीर हगी में की जय है defines this लायदी के सकते हैं कि हमारते आधिशी आत्रमन कुर्ड़ करते हैं कि हम क्या हुसे जुश्बहें में रह से हैं और सबसे बाद दुर्भागी जो मुझे इस देश का रखता है वो ये कि आदा दी के बाद पिछले 50 साल में हम हमारे देश के लिए कोई राज्ट्रिय सुरक्षा की नीदी नहीं बना पाए पिछले आदाके के पहले में परदेश के बात देश्ट की आदह को कि कल्को फिर पदेजी आक्रमान हो जाए तो देश्टी क्या इससी हो, कैसे धेलेगे अपने क्योंकि उन्हें साथ में जो होगा सा तमाशा, उन्हें सो बेतानी जवतानी समय जब भारत बिवा रहा हुआ पकिस्टान ना सुरन पर के पकिस्टानी कि करण से पाकिस्टानी साथ टो चारि सब्दोन और भारत से जाव दिया तब तक क्या कर रहे हैं राजा हरी सिंग से बात्षीश चलो पड़ी तो आज ये जो पार वकुपा एक कश्मीर की समस्या ये हमारे गलेशी समस्या नहीं बने हैं कि हमारे ही देश का इलाका है जिसको हम पात्यक्रत कश्मीर कहते हैं तेश्ध के फूरे पाकिस्तान सब्ज के सब्सक्राइब गई ये साथ्वा को को चलगा तो पाकिससनी सेनाव में एक बरे इwarmताल कर लिए हे जहां पर भारती है सेनी केंगो जमीन भारत की, जहां पर पाकिस्तानी केंगो जमीन पाकिस्तानी केंगो जमीन पाकिस्तानी केंगो ऐसे जोगों पूपी के समझा पे करते रहे हमारे लिए तो उसमें नतीज़ा क्या निला? कि हमारे दिश्क्यत तीम डिविजन पाकिस्तान के सबकरे लिए, चो आजमी हमारे इये चिस्चोड पैसा की कुछ भुशाओगे, तो ओ antic National NTоля, पैस्तान के में हूँ, ना तो आज ये समस्या हुदी की। और ये तमत्या पतानी कितने दिन और चलेगी, कितने लाद लोगों के बलेदान लेगी, कितने लाद लोगों को उपने घर उजड़वाने पड़ेगे, कितने लाद लोगों को वहां से भारना पड़ेगा, उसका कुछ अंदार रही या उस तमय के निता हो, और इतना पूस प्रफित देखा उसको भाई गणा दिए और चीन गड़े पंडित नहरू राखी बनवाने की यह क्योंकि भाई बना लोगे लोगे पापस तो चीन में आखना दर लगा इतने बड़े भोके में रहे करे पंडित नहरू और इतने बड़े भोके में रखा उम् inspir Когда बमडी चीनि भाई हम अच्छीन गड़ने को वारतीय सहनिकों को वहां से भगा दिया लिया, वारतीय सहनिकों को वहां से भगा दिया लिया, तो अर्माचल प्रदेश के भारियों ने लाटी से घंडे से जो भी उन्से बन पड़ा, चीनी तरिकों का मुकादा किया और उसमें हजार उसे हमारे के अर्माचल प्रदेश के बेता सूर ना, उसका दर आज भी उन्चे दिल ना है, और आप जाईए उनसे बात के लिए तो पूछते हैं कि हमको भारत में दिया क्या, जब हमारे उपर चीन का आख्रमन हुआ था, तो आपके स्रहित को कभी आये हैं हमारे प्रदेश के, हमको तो खुछ जेलना पड़ा चीनी आख्रमन, और उसमें नतीजा क्या होगा, नतीजा ये होगा, कि हिंदी चीनी भाई और भॉक्तर हादार लग मीर जमीं पर चीनने कपजा दमें गाता है, जो आज भी मुटे कपचिनी पहले मुट्पार उसमें पहले उसमें, और पर उसमें पीजित में लुप्सतान उसमें मुट्पारण का शाए. उसमें थोरी नमें गजनीमत ये थी कि लाज़व चानी आ तब अम्रीका पीछ मैं आरा अम्रीका दो स्धार। कि अपर कि दुफ्फ करें कि नाम जो जानते हों कि अब इसको अमरीका में जांगती नहीं खाते हैं बाद लाए शास्टीि ने अामरी की धंकी की ताम ने यूभण्ने से मना कर दिया अमृत्री की एक डना कर देज़ीने जिस्ते ही शास्टीजीने स्फी देखाये अवीना परकिय早 की भhouses और सुए होले kept जाएक्या आईक्या घंक ययं मेंद धूसे बन करना और देश के करोणों नोगों ने शाक्तिरी की बात का जवाब दिया करोणों ने तो मजबूत है जनता कभी कुरपानी मानता है तो जनता कभी पीछे नहीं हटी सवाब देशां की इंटिकर्टी का है जनता इस देश में बहुत मजबूत है जनता कभी सरेंचर नहीं कर जनता हमें भूखा रहना मंजूर किया पर इस बात का किसी आदमी ने दबाव में आ रहा कि आप अम्रीका से गहूं करी देए हम भूखे में रहेंगे लोगों देखा हम भूखे रहेंगे सम्वाल के साथ हमको भूखा रहें ना मंजूर बजाए इसके कि हम अम्रीका से गहूं करीदे और अत्मां के लग शर्कों पर उसको हम खाए लेकिस दूसरी बार शास्तुरी की दबाव में आए और थे हवारत के ही अंदर के नेता अंभीका समर्खन प्रमंस के लेट ताश्कन सम्झवता करें और ऐसा सम्झवता हुआ कि वो वापस नहीं जाए शास्तुरी की बेट बॉड़ी लॉटी थी ताश्क शास्तुरी की हमने इपनी बड़ी दर्ती की उन्नीस को पैसट में के एक तो देश का प्रदान मिंटरी को यह नहीं बज्यान रहती थी एक अड़न के रहता है यह पपड़ेट के तो नहां का मैं कुछ दोड़ी पर इंके बाई आती थी अनके कवले में बोच आई नहीं का कुम भी द्रह लूत पर दोड़ी थी थी परम भी तरह चुछ लूता घंश कुछ दोड़ी मुझे का रहता हुआ था कि उनके एक बेटों को मुझे करनाएं उनका वेटा अंडेजी में खेल हो जाए तो यह बड़ा जी पर आचा था, रड़ा पढ़ाने चाहिए, तो शाक्त्री जी ने का तो शाक्त्री जी ने का तो उस यूटर ने का कि आपके रचा बहुत कंजोर है अंडेजी में और उनों पास नहीं होगा तो इस साल उसका अधे खर्चों में कटोटी थी, एक एते रहती है जो उसका में खायता प्रधान मंत्री था आज को कोई नहीं निखाई यह बढ़ा लिए तो आज दी रहती है, आज एक हाल अधे खाल अधे बहुत कराब एक बढ़ाई अधे प्रधान मंत्री या राश्रपादी ने अपन में से ब्रधान मंत्री की पगार तीन गुनी पढ़ द रही राश्रपती की पगार तीन गुनी पढ़ देश की आज से खालत बहुत करता नहीं है और बदेश होते आने वाली मदद भी रुखी हुई है क्योंकि आज से पाबर दी है, वैसी इस्तिती नों मुझे अश्य बेटाओं ने तो अब नहीं पता रहें जीन जीन पुरी पढ़ें इसी तो ने कहा था शात्त्री जी ऐसे व्यक्ति पे ना भूतो ना अश्यती जी शायद ऐसा मिलना बहुत मुश्किल है श्केश्ट और क्या हो गया था वियुत जब शुरू हो गया था तो इसे शात्त्री कि पत्मी लड़िता जी ने कहा अभी नहीं घुसी लागे कि बारी के लिखने कि क्योंकि मैंने दिख मुश्क घेरे क्षोन दिया दा तो इसा गांसा कि जितने तम्ने खंचे में तुम घर कांप चलाएं पार गूरत को जोंकि पनी किको सबचे में कर था प्रूंकि उंकी प जिसको हमें खोया उन्मी सो फैंटरी स्थान की बाता है एक तो जमीन होई इस्थी दूसरा इसा प्रजान इंद्री खोड़ा इसनी महलता गद्मी आपके उन्मी तो महत्तर में गलती होगे क्या करती हो बें मुझे अगता है या तो श्रीवनी इंद्रा कांजी को भंगा देशी उसमें पहर पताना नहीं चलिए उनका अंत्रिक मांगा था वो सुझीदा दे और अगर पहर पताया तो पूरी इंद्धत के साथ बाहर आना चलिए चांदे जाबवात बाहर किये तरे प सब के सब फोड़े हैं और दुमी में ते बहुत सारे जहिए हैं जो आज आये साई के येज़ेंट बनकर हमारे देश की नांसे महिए हो इतनी महें कर रज़ी हो क्यों निसको बाहर है तो ये जल्बियां हर बार होती रही है इस देश और इसी जो मैंने स्थोई दे पहले आ और एती परिस्थिती में तब स्थीटी बीटी को मैं देखता हूं तो मुझे लगता है कि ये बहुत ही खतरनात सदम है जो भारत सरकार दोने करें तो ये तारे देश के लोगों को पूरी ताकत लगा कर इसका बिरोद करें और ये बिरोद दो इस तरपर होना चलिए एक इ और दूसरे इस तर्फर अमरीका को ये पता चलना चाहिए कि भारत के लोग अमरीका समर्कत नहीं है क्योंकि जिस अमरीका ने हमको परेशान की आप इसे 5-6 महीने में और जिस अमरीका ने हमारे देश्चे लेताओं को इतना मजबूर कर दिया है कि वो तरंदर करने की इसक अबिका की इस प्रह्ण के घुम्ले की है जो करने हाथ पकड़ता है तो बहुत पकड़ता है और पिर दर्दन दढ़ा देटा अमरीका दोस्त नहीं हुआ कि तो अमरीका के साथ दोस्त भी बहुत मेंदी पड़ी थी अमरीका को तफ़िका ज्यत jest तर्द मिलकूल जीना है तर्द मिलकुल दीदा अमरीक सरकार थे वरक ह्भारत पर आजिक पाउधी की तो मेरा कि मानना है पांच और फ़िक्शा गाई तो अमरीका पुरम्रेका को अगरा अगर करती है तो भारत में भी अमरीका के खिराब पावंदी होगी चाहिए जोकि अमरीका ने पावंदी आन्वी कि करिक्ष में पॉक्षक कि अगरा करें कि अमरीकाने को अडू बं मनाएं और इतने अडू बं है अमरीका के बाद 20 हदार और इसक्रिये भी अमरीका पे आज़ित पावर्दी होई नहीं चाहिए कि हमने तुस्य फार्विक परिश्वर किया है अमरीकाने को अडू बं भी गिरा है चेवर्द 1925 को हिरो जिर्मापे गिरा और नौगर 1925 को ना लगठ लिए जाबान के उपर दो आणविक बं गिराए थे अमरीकान और दोनों आणविक बं में लाकों जाबानों पर गिराने क पर आवियान बंड दोनीं किया है जाबान के उपर गिराए लाकों जाध लेकों जाबानों के बात कि उननी तो असी के दशक में आपको बताया इराक पर गिराए और लाकों इरानी एराकी कि भाए तिर निक 2008 के दशक में इसम्ट एorthy यह अगर अम्रीकी सरकार पावंदी लगा सकती है भारत पर आरफिक रूप से तो क्यों नहीं भारत सरकार कानूं बनाए और अम्रीका पर आरफिक पावंदी लगा है अपने हैं तो आप पुशेए इसके चाहऊगा अम्रीका को दो मिनटे हम सीना सिक अम्रीका की जो सकते सम्जोर नक है उसका नाम है जोल्टर अगर अमरीका में डॉलर जाना बन्द हो जाए तो अम्रीका दो मिनटे सीना हो जाया अमरीका में एकी गर्षी की एकी शीर की पूजा होती है वो है डॉलर विजसी से कोई मतलब नहीं जिस दिन अमरीकी सरकार को डॉलर का मुक्तान हो चुरू हो जाएगा वारत के कार्ण, उसी दिन, अमरीकी सरकार दो मिनट कर तरंजर तरते हैं कि अम्रीका कानली शेर है कोई बहुत दम नहीं इक इचेंग वाले अम्रीका दे साल सरेंजर करह सजोद्र il अभी आपको मादून कर विल्किंटर में आपकी पोले दिन कर देखे रहा दोगों को लेकर गया था ऐसे जैसे दूले ती बराग चाथी ती चीन की सरकार ने कानून बना दिया जाए अभी कुछ दिन से अभी क्या कानून कर आपकी तो वो कहते हैं लेकर जाने की अमधिन की सरकार ने कि अगर अमरीका की कोई कंपणी मुनापा कमाएगी और जीम ते अमरीका ले जाने की कोशिश करेगी तो उसके लिए कानून यह है मान भी मानलीजे आप जी का किमबने लें एक अरब दॉलर ख मणब कमा आए चीन तो कानून यह बना धिए है कि पहले आप चीन काून्द्था मांन अमरीका में बेच कर आए उसससे एक अरब दॉलर कमार चिंच थी मिल कभी हो गए और दोर दोर के रोज चीन जाता है उनसे समझाबा करें और चीनी तरकात उनको खाथ निदा पहले अमीका ने कोशिश्ची की चीन के राश्टपती को अपने देश में बुराई रजा उतने का मुझे दद्रत नहीं है आपको जग मारने आना हो जो है और यही दिल्किंटन ज सबसे लेकर चीन को ब्लैक्रिस्ट किया हुआ था अम्री की राश्टपती विल्किंटन ने उसी विल्किंटन को रिजा के ख़़ा सकतिया चीनी सेंकों है तेनामन चौप पर और खाथ जुको और सलाम को सलाम ठोकना पड़ा और उसके बास बिल्किंटन यह सब करता गया कर करता गया चीनी सरकार जो कहती गई वो करती गई तुमीज मैं कि चीन की तरकार मेरे भी एक बास मांगे कि यह डौगराना शुरू हो जाएगा चीन से और बात में जब बिल्किंटन ने का कि अभी मैनको आप कितनी लखने मांगी है और बहुत ही अतफलता के साथ बिल्किं पार्टेंटन चीन से वापक वाठा और इसकी खार हुई है विल्किंटन की उनके पार्लेमेंट में जिसके आप कलना ना हम और विल्किंटन जिस पारटी का के टेड़िटेट्स है वाइंकर आ लोचना की किया चीन गई तो आपको बता रहा हूं यह अग्धार मैंने आपक अगया हूं दया कि धीलर भकी में अकर हमने को खाएगा और अगर अगार और इसकी धंकियों के साम में हम ने सरेड़ दर करना हं घुटा जिसकी अरूच स्भी करना ना चुरूक की आ तो अपके दो चीद में दोवरागे अभिका नहीं जाएगा तो भारत का डॉदर भी अभिका नहीं जाएगा और अम्रीका किarta दुटी है तो भारत की सरकार भी यह काम करती इतक व्हारत की सरकार दूब हे आध रिखने और इसके लिए बहुत अच्छा हो और अम्रीकी कंपनियों के तासा अम्रीकी बैंक, अम्रीक एक्प्रेस, इस्पेंडर्ड चार्टेड, यह जितने अम्रीकी बैंक, भारत में धंगा करना है, इन सब के ऊपर एक तरफ से पावन्दी लगाना है, तो आप देखें, दो मिनट में अम्रीका दिला दो, अम्रीका बिला करने का यही एक राफ्टा, दूसरा कोई राफ्टा है, नहीं तो वह आपको सतम करें, एक ऐसी लगाई होती है, जिसके बारे में बड़ों अम्रीका को पीड़न है, नहीं चोंड़ों पीड़ने हैं, तो उसके लिए राफ्टा चारे, राफ्टा मैंने बताया, विल दूसरा के हाथ एक पैसा भी अपनी गाउं का जाए, तो यह देश के साथ गर्दारी है, देश के साथ जो हो गहीं, तो यह करना बंद करते, तो भारत की तरकार अटर करें वो बहुत अच्छा, लेकिन मुझे नहीं दश्कार भी तरकार पुश्टा है, जो भी पांच महीन पहुत जाए, तो अब दूसरा के हाथ जाए, तो यह दो अपनी की तो आपनी लगाई है, अमरी की लेंगों पर भारत का इतना भणा हो जाएगा, और मैंने वोगें यह करना पनी लगाई हमारे उपर, और वहां से दो अरब दोलर आना बंद हो गया भारत में, दोपर दो तो अगर हम अमरी का के सिटी बैंक पर पाबंदी लगादें, पैसी कोला पर पाबंदी लगादें, वोपर कोला पर पाबंदी लगादें, उनकी धूतरी फॉंसरी नाम की कंपनी पर लगादें, एल्जी नाम की कंपनी पर लगादें, तो देश का तो कुछ खास मिस्तान लेकिन हमारा हजारों करोर रुपया हर्का लंडी का जाने से बच्चाएगा है महादेशने 12 करोर डॉलर नहीं आएगा और यहां से 1000 करोर नहीं जाएगा लेकिन अभी तक तो सरकार में सुनाने हैं और मुझे अफसोस है यह बहुत ही गंजीर अफसोस है मुझे आप उशेगे क्या इस सरकार में सी लैसे मंद्री हैं जिनों है एक जमाने में कूका कुला को भारत के बढ़ाया रहा है उनीस सो सब्सक्र में उनीस सो सब्सक्र में श्री मुराजिवाई जेसाई व्लान की बढ़ और उस सरकार में श्री अटक विहाली लाश्टी मिदेश मान की बढ़ और उसी सरकार में जौर्ज पर्णांडी उद्योग बढ़ बढ़ और उसी सरकार में लाज कृष्ण अडवानी कूचना और प्र और को का पूला खाता है और को का कोला भागा उसके पीछे आईडियम भागा। एक अम्रीची कम्पटी जिसकर आए इंट्रेशनल बिस्निस मशीन, कम्प्यूटर बनाती है, वो भाली यहाँ, फिर IBM के पीचे पीचे ICL भाग, इंट्रेशनल कम्प्यूटर कुने के, यह भी अमरिकार की कम्प्यूटर है, तो कोका कोला भागा, IBM भागा, ICL भागा, और एक कर्चे को अम्रीची कम्पन भागेवानी की, लेकिन वो तरकार बेदे, तो यह काम अधूरा शुदिया, तो मुझे एदा लगता था, कि जिन तरकारों ने कोका कोला को भागाया, जिन मंत्रियों ने कोका को भागाया, जब वो धुवारा पे मंत्री बन जाएंगे इस लेकिन 5 महीना हो गया है, इन तरकार बन जाएंगे ना को को भुदा भागाया, यह अश्की गोला को यह है, कि जो श्री अकल गहारी वास्त्री विजेश मंत्री से, आज पर्धान मंत्री, जो जो जोच परनाटी पहले उप्योप मंत्री से, आज रक्षा मंत्री, जो लाज लाज करशडवानी पहले सूचना आप प्रपार मंत्री ते आज ग्रह मंत्री हैं, माले तीनों का ही प्रमोशन गुआ है, और तीनों की ही ताकत पहले से जाबा है, अटंजी तो तीने गहार मंत्री है ना, और जोज परनाटी तो रक्षा मंत्री है ना, और लाज करशडवान कि यूला पर तीनों को वोज हैं जिनों में कोका-पोला नपाया पर आफ निकीचा निकालना चाहते हैं मैं एकी नकीजा निकालना चाहता हूँ कि सस्ता की अंदर जाकर चरिक को कैसे ठेख दिया जाता है सस्ता की अंदर जाकर आदशों को कैसे बली तबाद जाता है उसका ये सबसे नंगा उठाटने तो मुझे तो उम्मीद नहीं है कि ये सरकार करें तो फिर आप पुझे किसे उम्मीद हैं, तो बंदा पुम्जवता करते हैं, अब यह देश में ब्रिपूस बुला हो गया, बोई पार्टी समझवता करने में किसी से पीशे नहीं, और बोई पार्टी कीटर और गंदम में गिरने में किसी से पीशे नहीं, हर पार्टी में रि कि तदानों को यसरी तरभ आठेवारे सब्सक्राइऑ्स. करना ले तेश के बंद हो गए हैं आर्ट कोरों बदूर इस तेश के बेवर्जा गए इसलिए आठ साथ में जो उदाली करण की नीटियां भारत में चल रही है उदाली करण की नीटियों का यह लुफान हुआ है फूरे के फूरे देश को तो मुझे उन्हा रखता है। भारत के राख्पवा दी déjà करने दिकस्ता को गए कि पदार नहीं लेजी इसका ही। क्योंगि मैंने सुना और मुझे मालूँ है युए पाकिस्तान के बदार इसका ही पदार ही लिए। पाकितान के राज़्यपत ही तिननकी काम जा है…क्ट पाकितान के जतनी काम कर रहा है car तो अमहिकाने जव्से आपकिस्तानी की आफसानत थोड़ी खड़ी खरब हए और तो पाकिस्ता doctrine की नेता पर इसल्य रास्षभाती है तो भारत की निता को फारी मिंत Inutit ह्मारे नेता Siya की इन शुम्हाले कितां बड़ो राश्षभाति हो गै dong हो हुआ है हुआ भी कार्वादीर्स भात्तावादी कुस्सक्रादी धीदू national कि अधिर पर्रोध कर आ यह कहते हैं जितने भातन में आपल ज्यार बातन के तुम्हें है यही वो कहते हैं कि राज्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट ऐसे निए पाइबाकर हों कि पारें को हें को कुछ on कि याध मेरे द्रबाद के लिए हाथ मेरे हास से लिए मेरे हाथ के मेरे ऐक्षिए और द्रबाद का स्वाथ कि तुम स्वार किना जिए प्राज के ने पांगि भारे में सुमगें कहता हम। कि दरग्राइस को बिना आखे पियाना वो पुर्ट रगों मैं आखिछा। इन लोगा को कॉंसा पुचलो। मुझी एन श्रीयकर जारी बाज पेसे आपको वंसा पुचलो। अब धरग्राश्टन आखें नहीं होने के कारण अंदा था ये तो सब आक्षिन होते हुए रहने हैं इसलिए आप इनों पर भरोसा करना शोड़ें पार्टियों पर भरोसा करना शोड़ें अभी तो अपने हुँपर भरोसा है तो आप उचे में दूसरा कोई रास्ता है हाँ एक रास्ता है थोड़ा तक्लीफ वाला है लेकिन अब बढ़ी ता और कोई राज्टा में जब सरकारें देश विरोधी काम करना शुरू कर जए राश्ट विरोधी काम करना शुरू कर जए सरकारें सिर्फ स्वार्प और सब्ता काम करना शुरू कर जए तो राज़्ट के दोगों को पुछना ही होगा और खाला होना होगा आप पूछेंगे हम क्या करें तरकार पादंदी नहीं लगाती अमरीका पर और तरकार नहीं बंद करती अमरीकी कमपनियों को तो कंसे कंद आप तो पादम भी लगाजी ते अमरीजी कंसरों आप तो बंग कर दीजी ते अमरीजी कंपनियों का ठामान लेएं ये तो आपके अधिकार खेट समय है ना इसके लिए तो प्रदान अंसरी से पूछने की जरूर रखना है कोई भी अमरीजी तामान आपके घर में नहीं आएगा क्योंकि अमरीजा हमारा दुश्मन है और इस तरका दुश्मन है कि भारत को बरवाद करने की कोई भी कोशिक को छूपना में चाहाँ बिल किंटन ने इस लाग को दो बार रहा इसकी गंडिका को सोच के रही बिल किंटन ने कहा कि सोबियस कंगो खतम करने के बाद अब भारत हमारी विट्विश्मन अंबर एक पर इसलिए भारत को खतम करना अभी अमरीजा कर सबसे बड़ा उदेश है क्योंकि भारत अमरीजा को कशकर दें करता है अमरीजा को दर लगा रहा है क्या दर लगा है भारत के वैग्यानिकों ने बिना अमरीजी की मदद के पर्मानु करिक्ष्मन की भारत के वैग्यानिकों ने बिना अमरीजी की मदद के विसायरे बनाए बारत के वैग्यानिकों ने बिना अम्री की मदद के ऐसे ऐसे काम कर रहे हैं इसके बारे मैं अम्रीका की बॉक्टार्ट उस दिन से समझ में आ रही है जिस दिन से भारत के वैग्यानिकों ने फर्म 10,000 बना है क्योंकि एक बार राजीम बांदी बैसे अम्रीकान में सम्झ माना कर रहे हैं जा राजीम बांदी की बादि लॉटकर है लुटकर आने लिवाज भारत के वैग्यानिकों की यह निके है और Department of Family Communication में इस ऐसे के उनका नाम है Dr. भाटकर तो दॉक्टर भाटकर को कहा गया कि आपकी जिम्मेदाई है कि आप भारत्र सुबरकूप्पूटर बनाएं अमरीका हमको नहीं देखा, कोई विदेश हमको नहीं देखा, हमको तो दॉक्टर भाटकर को कुछ और ग्यानी दिये गए और पूरी तीम में विदेख वनकी आप स्थादन शूसी को के आप fewटर कॉटर बनाएं परभाटकर पूरी दुनिया में किसी के पास पूरी दुनिया में किसी के पास ने कि आप है पूरा एक दिन अभी कुछ दिन पहले में परम 10 ना पेले में परम 10 था ने इसे एंदाजर करने ज़алы हैं। ज्यादा देजी से काम लगता है और प्रचा कितना है सिर्फ एक सो सरक्ष करोड है अमरीडा में इस लेवल का सुपर कम्प्यूटर बनाने में अल्गों डॉलर खर्च होता बिलियंस ऑफ डॉलर खर्च होता बारत के रहते हुए पाई बचाते हुए सश्च में रहते हुए क उसच में जीवन नीजाते हुए इसके स्कतर में एक सुपर कम्पूटर बना गजिस कर दिघा कि कर दि अभी बात हुए का साय कि Twice सूंचित Rabbi Ainu किस नाव में किसना थोना यह देमीर के नीचे वो बता तबादेगा, इस प्वाइटी का सुक्रकंप्यूटर हमारे पौर्ठ और अम्रीका उसी दिनसे बॉख लाया है, उसकी बॉख लाहारत यहा है, कि भारत के रख्यानिकों ने यह जो परंट 10,000 सूपर कंप्यूटर बना लिया, ताकि जो आईजिकल कंप्यूटर बना रही है और इसके कही गुना जाए अच्छा हमारा सूपर कंप्यूटर है, सबस्ता भी बहुत है, इसलिए अम्रीका बॉक्षा है, और अम्रीका इसलिए कि भी बॉक वाप आया हुआ है, जिना उनकी मदस के, जिना किसी विजेशी के मदस के, हमें 20.000 किलो मीटर से मार करने माली किताई बनाएं, जो आप्सर एपी जी अबधुलक्राव्चा यह सलाम है, तो उनों भारत में सिस्क्वारिटी की टेच्नोरजीदी है, कि हम भारत रत मिला इस देश्ट ने को ऐसे ऐसे अधे खाल्दू के लोग है वो भारत रत मिला इसे जिसकी हम तलबान नहीं है और डॉक्तर एपीजे असुन कराम ना इस उस्ता का भी लिखी है उसका फिमोचन हुगा है अदेर्श करणा है कि हम किसी वी लिखे रेखर रखी नहीं करपाएंगे अब पालब भी राफ्ते पर जाना होगा हम अब रफ़ इसी की राफ्ते परगी जाना होगा . यही राफ्तान . तो यह जो हमने काम किये हैं पिछले कुछ बर्षों में इनसे अमरीका बॉक्षा आया और हमने जो अनुबं परिक्षन कर लिया इस अनुबं के बाद यह सिट हो गया है कि भारत चार्वार्ट सो अनुबम बना पिकता है ये बात है अमरीका को मार्च में दूसरे देशों को भी मालू है तो अमरीका इस बात पे भी बॉक्षाया हुगा है कि भारत ने कभी अनुबम बना लिया और वो अनुबम किसी तरह से एक एराख पुरुश गया तर्दाम हुसें के हाथ में आगी तो अपिक तो ऐसी इससी होगा है और तर्दाम हुसें कही बार ये बात भोश चुका कि मुझको अगर एक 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 बंब मिल जाए कि नुई-यॉर्क के क्या है और तर्दाम हुसें कितना इदली जादमीन है उसका भी एक इंटर्व्यू मने पढ़ा का कुछ दिन जाए उससे जो सुछा गया कि एक एक बंब मापको कहां से मिलेगा उसने का मुझे उपीन है कि भारत में जाए क्यों में जाएगा कि भारत के ताथ मेरे रिष्टे बहुत अच्छी है इस टेलान बंब में वहां कि महीं सुमशा हिर्यां से हमारे रिष्टे बहुत अच्छे है और इलाग की जो तब्विता रही है तो प्रोटामियन कुल्चर कहते हैं हमारी भारतिया दंस्कृती के तरी तरी स्वासा भीटती तो हमारे बहुत पुरानी रिष्टे हैं दिगा आज के निए, आज की नहीं पुरानी रिष्टे हैं आज के नहीं है है और लोघ्ठी ठोटपाइब तो अमिन्य टी ते इस ही एकली थे ऐसी जिगहां परफिव Щा को आजा तो एक एकमम अगर उसमे नॉट्स पोल के गिरा है तो नॉट्स कोलिटी बरथ पिगलना शुरू हो जाए कि अगर नॉट्स कोलिटी सब बरथ किगल गई तो अमरी का पानी में नोटी जुड़ी आए इसलिए अम्री का बॉखलाए है इतनी एक अड़ाम हिए तो अम्री की हालत बहुत करा अधिर और इस बॉखलाए हट में अम्रीका ये सब कर रहा है मेरा ये मानना है, जि अमरीकाने पニए पचास साल में कितने फ़ाप किये हैं उन सब पापों की सजा उसको बिलेगी नहीं क्योंकि दुनिया में सत्य है और सफ्य की सुरक्षा भी होती रहे आग से नहीं, रावर के जमाने से कंच के जमाने रावर चाहे जितना थासवल होज़ाए, शंद चाहे जितना थासफ़वर होजआ एक नएक न Ching Park मरदानी होज़ा और जो जितने अहेंकाई होते हैं, तो बुस्तव बात करेबा हमको हमारे देश के बारे में सोचना होगा कि हम अमरीका से अपनी दूरी कैसे बढ़ाएंगे दोस्ती करेंगे लुक्तान होगा दूरी रहेगी बाइने मेंगे और मेरा माझना ये है कि अगले साल मही उनीस पर लिन्याल में कि पास जब डॉलर गिरना शुरू हो जाएगा तो हमारा ग्यापार जितने डॉलर में होगा उदिना गॉस्तान तो जब जालर के डिपेंडनेंस हमको कम करना होगा और डॉलर के डिपेंडनेंस कम करने के लिए बहुत जरूरी है कि भार्स से अमरीकी कंपनियों को विज़ा कर दिया जा कि बारत रखार नहीं भगा सकती मत बगाए तो मेरी आप सिस्थ पहली अपिय विए कि अमरी की कंपनियों के सावन सरी सब्सक्राइं के सब्सक्रां थिन लाए 빼 कि इसको अम्री की थाल है जूसरा इसको मुद्ध कर आथा किस जाथा पैसी की बोतल 70 पैसे की बनती दसोंफ़ी जब से 8500 रुपर में जो मिलीनिकर कम उसका है इसका मानिक लंबस सौर उपई में एक किलो लंबस सौर उपई में एक किलो कुका कुला भीना सौर उपई में एक किलो आयगा दूप मिलता पस्तारी सुपह में एक मीटर पैटोल मिलता सौर उपई में एक मीटर कुका कुला भीना पैटोल से मेंगा कुला जाय के मुझसे नहींगा तो क्यों किया है हुचा आगे देवों कुछा विद्धिये पेप्सी घंप लिंगा, शित्रा मेरेंडा ये तब पीना बने पहले हैं पहले कि पूला की और पोका पूला की मुचलों को समचल में ठिखवा दिया है कि बिड्दें के दक्तरों का जहना है कि पेप्सी और फोक पीज़े से कैंसर होता है और शित्टनी खिर होगा क्या मß य姓 कि अगर हमक्त सिग्द से в बोकका पूला पीज़ेंगे तो फैस यहां करे तो आंदी हम्ही करना, और 250 परतनी करते है यह पाझा तो पोड़ा दैले रहे हों? इस दिए सन्से कोई भी पेस्सी नहीं पिएगा जो ही तदहा है यहां ठेटे है पेस्सी और ओकापोला थंसके कुलिंगा कि हमारे देश के दो लाफ गाओं में पीने का पानी में है करोणा लोगों को पीने का पानी ने मिलता जिस देश के करोणा लोगों को पीने का पानी ने मिलता उस देश मैंगा कोई पैपसी और कोगा कुला पीसे हुए मैं देता हम तो पिरा अजिन जलता पर मुझे रखता कि ये सबसे बड़ा राश्चत होगी है जो पेस्टी और फोकी एक तो अपना पैसा देश के बाहर बेज रहा है इस देश के लाखों करणों लोगों को पीने का पानी नहीं मिल रहा है देश का पैसा पुझाईला है खुट भी बर्गात रहा है इसलिए आप पीएंगे लिए और किसी को पिलाएंगे लिए और अब अधीन महिने के बाद मुझे एक ख़बर मिली जाएए कि पुझाईलाओं में पैसी और कोकाडूला की सब दुकाने बंदेगे क्योंकि आप खरिषणा बंद करेंगे और किसी को खरिषवाना भी बंद करेंगे आप पीना बंद करेंगे तो पिसना आप यहां भी बंद हो मालेंगे कि फुटत की लोगों ने स्टेंक्शन लगा दिया इसे ही मेरा इस दूसरा निमेदर है बहुत लोग आप गोलें कि इस प्राजी भाई नाज़े का पानी पंत्रे का रख, मुसंदी का रख, नीबू का शर्भत, दही की लख्ती, दही की ताथ, दही की चाच, दाय का दूद, तुछ नहीं मिले तुम माटले का पानी को है भागे, तुम माटले का पानी पीएंगे पैप्सीन की ओपनी थंसुपनी लिवकानी और ऐसे ही एक और अमरी की कंपोनी घरिषा हर यक्ती बन रहेगा, किती ही घरवाई भी काल्गेट चाहिए आना चीए, और इसकी डेड़ लाइन दी तीन महिने रख, ये तीन महिने के बार काल्गेट की विख्री उसर जिए खत के लाइज नहीं लाइज नहीं है, कॉल्गेट तो अमरी की कंपनी है, टैस्टोटेंट, क्लोसफ, टिवाःका, फॉरंट ये अच्छ विख्री और यूरोप भी आजमारी मदब नहीं कर रहा, अम्रीका में जिस तरह से सेंशन लगाए थे यूरोप ने उसमें हामें हामिल अर यहीं यजिए हें जो पर लुघता, यहीं गर्च कंपनियां जो अमको लुघती रही कि नीम का दातून में ला जाटन कर ön बहुं ay इसके साफ़ साफ पर हर य़क्ती स्थारा की तो मिलाव विद्थान में नीम का ज़र करता है तो अफ्षान की घ्र बगलंगेनway तो नीम का रातू करें, और इसके भाइड है क्या है, अगर वारे दिरशने लोग के खरीज ना बन गए है, और पताफ चलते में एक काड़ी भी खरीज है, तो किसी बरीब आतू को रोजगा रुगे है, तो नीम का रातू लेक्शन है, तो यह हमारा हम्भी का जाने से बज़ जाएगा, तो यह कौँडे लोजप सिवापा और इसके खरीज ना बना, और नीम का रातू कि नितिये ही करें कि वालिटी भी बहुत अच्छा, और बहुत के खरीज है, और दुच्छा नीम का प्रोट, तो नीम का प्रोट तरह के किकानों उमारा है, तो लगाता आसके मु जो नोग जातогल नहीं कर सकते तो दूंग मंजन कर से lahdun कुछ निरुप मन्जनरा या कोई चुछ आपके पर इजवों नहीं चुह difamी नमदल मैंने किन्फ मंजन रहा करें दो रखनेन तो एक तो हमिला स्टेमाल यह सत आप करेंगे और उंग्ली का इस्टेमाज जब करेंगे तो उंग्ली में एक meridian point है दाइने हाथ की पहली मुग्ली एक्टी प्रेशर का विद्यार बताता है दाइने हाथ की पहली मुग्ली में meridian point है और ये meridian point है लाज जिन ते इस आइंटा बढ़ी आप जितने दे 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 नाज साथ करें उसके दे ने एक point रहता है और आपकी बढ़ी आपकी मालेश ते तो लिए दापसाथ करिए नमेशा आप लेए ब्रश करना बंग करें क्योंकि ब्रश करने लाइए जो ब्रश आप उतने मूमे रगणते हैं उस ब्रश को कर यहां करिए फिर बात्मों भी करिए फिर तीसरे दिन करिए फिर चौते दिन करिए फिर पांचमे दिन करिए फिर छटमे दिन यहां के खूं ने लिए फिर छे दिन में टूसब्रश आप पर जे खूं निकाल देता उसी पूज़ ब्रश को आप सालों साल में कुछ करने हैं वोगों के मतूरें बहुत सौफ्ट होते हैं हमारे गंज बहुत सौफ्ट हैं इसलिए सौफ्ट गंज वाले किसी भी आदमी को ब्रश ने करने हैं जिन बेशम में सब्वी पहुती हैं अपरीका अकराड़ा घर्मनी प्रांस देदेशन हैं वहां ब्रश करते हैं क्योंकि वहां की गंज बहुत हाड़ थे इसलिए ब्रश करना हैं और बेश को ब्रश बन करें निम का राथों महोंकर का लाद़ा था विखोबज़दंधि लॉप्ट रॉप्टरंगफ दर्विभार दर्व्ट इसलिए द्यवतर दर्वें हैं आप एक हैसे इसलिए वर अमरीकी कंपमिय का आउयर कभी ने खरीदेंगे जॉंसन ईं जॉंसन उसका फागूं देरा प्रॉक्टन इंगूर उसका फागूं देषा यहीं संद्ध. ए तीन रहाएं दे circular एग्व मेंचा क्रॉक्टन-टैरोंना的 Stress पर phones प्रॉप्टन-चेजिप पर बलख हॉर विख मेंचा का कि दूसरी भी कुछ पर्देशी कंपना है, उनका भी खरीदना बन करिए, जयते हिंदोस्तान लीवर, और इंदोस्तान लीवर के साभून कुछ बिखते हैं, जयते लक्स, लाइज, बॉई, ज्रेल, रैकोना, सियर, स्केमिक, और पामुलिक, कॉल्गेट, पामुलिक का, जॉंस साभून, बुदत में, खादी रामुत्योग की दुखान अगर कहीं हो, तो हहां से साभून लेया, ये सब स्वदेशी साभून महाँ पर, और उनको कहिए, कि जादा से जादा स्वदेशी साभून लाकर बेचना शूरू करें, तो एक पैसा भी देश का बाहर नहीं जाना और आप चाहें, तो साभून से भी अच्छा तरीशा है लाने के लिए, चले का आटा, फूट की मलाई, अरिक के घर को मौचना, और चले के आटे में दूट की मलाई मिलाई ये, उससे लाने, दूदरा तरीशा है, मुंता नहीं मिठती, अर नाव में मिलता बने था, उसमे का बनाया हुआ, कोई भी साभू जवाब शही पर लगाते हैं, तो रशने साजासने, आब उन दे नहीं, जस मिनटे पाद मागूं से लाई सीचिंगे, सफे धन की लाई सीचिंगे, कोई भी साभू मत बगाए, जाड़े लिए लाँ में साभूं से नहीं, चले के आटे से दूर्स की मलाई से नहाइए और हमारे हो नसुद किलाल का आठा है उसके नहाइए ये पर नहाने की प्रेस्ट कॉलिटी प्रप्रेशन है भाईयों से मेरा निवेजर है कि कमी भी फार्मों लिटीश आप उजे में कौन की शेविंग क्रीम नहीं है मेरा तुझाओ माने तो बिना शेविंग क्रीम से भी शेव बनती है और आप बना करते कैसे बनती है जब शेविंग क्रीम नहीं होती है तो इसे शेव बनती है अपने चहरे को बिगाए तो फिर कच्छा दूद लेए अपने हाथ में चारका दूद कच्छा दूद अपने चह तिजुब दूब दराकर आप शेव बना रहे हैं तो आपको आस्तर रोशन लेका दरूरती नहीं है और तीज़ा बड़ा पाइदा कच्छा दूब दराकर शेव बना रहे हैं तो कच्छा दूब चहरे की सफाई करता है अच्छा अच्छा बहुत अच्छा प्लीन ही एजेंट है तो बोगों जटकर आप चहरे को लगाएंगे आपके चहरे की सफाई होगी चहरे में प्चामा का रहेंगे और बिना पैसे में स्मार्ट हो जाएंगे आप कि अच्छा पांगों बिखना बंद और इस पाइस बिखना ना कोई भी शेविंग क्रीम परदेशी कंपनी के ऐसे ही आपको लेजन है कि इनके साथ उन शेविंग की खरीचना बंद करें इनके आउदर की खरीचना बंद करें प्रस्टेरंट के हम उनका एडिया लाता है वो और यह उसके सब्सक्राइब करें आपको लेजन करें हैं इस पर देश को लिए ना करें आपको लिए और यह वथा उनका मंद करेंगे तो कुम करेंगे आपके गाओं का मोची जो डूता बनाता, उचको पेंगे, तो minutos मैए मैंने इक विता षगा चपिनक को रोजगार नेस्क्राइभागे तो एक जिन मुआओं सबाँगा है, कितनल सम्क्राइगियों जोबकanor केंगे ती कंAfर्मेटियों के दूता पेंगे और हर वेक्ती गाउं के मोजीन से ही दूता पहने तो तांट लात लोगों को रोजगार देने का काम इंपर तो यह आप से एक और निवेदन है कि आप यह भर में ऐसे धेव सारे दूसरे सामानाते हैं उनको भी खरीशतों को ने एक यादी छाथी एक पैंप्रेट छाथा चा कि अपने नाम से कोई हजार यादी छाथे कोई दताजार चाथे एक एक घर में पहुंचा स्वधेशी क्या करदेशी क्या हर वेक्ती को यह माहिची होनी ही चाहिए तो तो जाबी मिल जाएगी, Elizabeth लेकर जाएगा, और वो उस्लिका ले कर जाए 돼, ऐते कुछ कुछ कुस्तके भी हैं, जहां के ओिए कि आपई पुछ क हमें, कभी भी को यह नहीं है कि हमको पता नहीं है गलती में सामन सा ईजे से अगर से कवरना है, कि आपको बन तके और यह सबसे फाल्सु का कपड़ा है दुनिया में सबसे इडियोटिक कपड़ा है जी और आजकर के नौजमानों में बड़ा प्रेशन आ गया है जीन सही और ऐसे बेवक्तूप हो गए है आजकर के लड़के लड़की हां एक सिल मैं मुंभाई नाउं के शहर में गया तो इस कॉ यहां को रोज दे भी होता है यहां को रोज दे भी होता है यहां को वैलेंकाइं दे भी होता है हम मनाते ते रख्षा बंद है हम मनाते ते जिवाली हम मनाते ते होली दशा है अब मनाते जीन और चॉकलेट है एसा पत्यारमा शुवारत आज़ी और जब मेरा व्यक्ष्मान जुरूआ तो सारे लड़ी रखिया हॉल में आगे, मैं अभू सब को कहा बैठ जाओ, मैं मैं बैठ जाओ, मैं बैठ जाओ, कोई जमीर काइट जीन सहीं सची थी कि बैठ से ही सची, जाओ, मैं नांपेरों कहा कि बैठ जमीर का बैठ लेठ जाओ, जोगैरे के चाओ, बने में चप्रbia धीए है, उतासे में कुछेगा है। ह्पिंची कुछे when पहले हैं ? आप कहेंगे अम्रीका में पहलने हैं। अम्रीका वाले पागल हैं और पागलना शाहने। और वहान तो इसलिए पहनते हैं वहान फेद घर्भी बहुत लोटी है तो जिसना जाला से जाला कफ़ा हो उसना अच्छा, यहा हो दख भी बहुत लोटी और बहुत लोनु इसकी बेवक्ती मत करिए जीन पींच करना हो और पितीभी स्कूल कोँए हैं धीन दे नहीं होगा, गुर्शेन दे नहीं हो गुरुजे नहीं तो का चौकर लिगे देंगी ये बारतिया तंस्क्रती के ख्रीक उल्टी बात है ये तब बंद कराएंगी बार्तिय संस्क्रष्टी के काम करिये बार्तिय संस्क्रष्टी का रण tracking आสे कि आपको तें पुझें कि क्या तो थे मानें आप सो खाजी कहने जबा देए और खाजी क्यों कहने एक वार वो ज пошबह में एक अफ़ास меся कि मादहिए मेरा इस दोस्तर मैंने कहा जिस सरकार को पूछो एक साल में किसनी खादी विष्टी है पूरे दिशु तो सरकार के मत्विर जवाब दिया एक कका पूरे का कि सिर्फ एक कका खादी के विखने से भी भारत के पंद्रे लाग गरीबों को रोज़दार दिनता तो मैंने एक पिस दोशाग एक के देखा जा कि अगर 20% खादी विखती है तो पंद्रे लाग लोगों को रोज़दार मिलता अगर 100 अगर 100 खादी विखती तो पंद्रे लाग गरीबों को रोज़दार मिलता है और पंद्रे परोर भडिकों को अगर रोज़ार मिलता है तो एल्बडी भी दूर करनी हैं तो काली करनी है औरही नाप चाशा करकते हैं। आउमें आपको चोड़ी शप्रे खादी के पहरे हैं, कुछ पमें कोग पजामे के रूप में कर दिन पानकि और सब्सक्राइब करतें तो नियुक्तन थे इसान सव्टाइब को पार्प के विक्त्री जादा से जादा पड़ेगी तो किसान को भी सामने हैं तो भारत के किसान का बला होगा भारत के मज़्दूरों का बला होगा इस परेश के गईवों को रूज़कार में देगा है और एक आपके और निवेजन है कि हम लोग यह जो प्रधेशी यह का पूरी तात से वहिश्टार कर लहा है इसके साथ के सांप तीग काम और करिए अम्रीदी बैंकों का भरेश्टार करिए कि आपके किसी दोस्त का या आपका city bank में कोई खाता हो तो इसको तकार नम्न करें अबना कोई खाता नहीं रखना इस्केट बैंक और इंडिया में रखिए वारत के तमाम रहे नैशनल बैंक है जो हमारे राख्ष्ट्री बैंक है या हमारे कौपरेटिव बैंक है उनमें अपने बैंक के अगाउंट हो लिए ना कि सिटी बैंक में अभिरिक एक्सप्रेस में जो होगे आपका कोई रिष्टरां में रहता है दिली में रहता है वहांपर पेटी बैंक की ब्रांजिब में उनका एकाउंट पर भातार इस बात के लिए अगर ऑखिश्टार करते हैं सामान बना करते हैं, हारतार हजारग करोर रुपिया इस देश का बच्ऌका है. इसी परेत ज़्ताम और कहिए अमरीकी TV चेनल का भी बच्चा है. जो सबसे खश्थरनाख अमरीकी TV चैनल है उसका नाम है सार् टीवी देश रहे होते हैं या स्टार का कोई चैनल देश पहे होते हैं ispn देश रहे होते हैं तो एक साल में भारत के लोगों के उन बत्रिशने की कमाईटाश सभा 200 क्रुपया मिरीका चुछा रखा रहा है क्योंकि स्टार् टीवी पेश चैनल है espn पेश थे लगता होगा कि यह मुखपना दिखातें पोई मुखपना नहीं दिखातें अब पैसा यहां से अभी करें और बैटे भी स्थार्टीगी पर हाता क्या है देखने लगतें सब अल्बू की उल्टी की दिबातें एके से घड़िया घड़िया सीरियल आतें यूरोप में जो बर्वादी हो रही है वहां जो प्रेक्स की वंगर्टी है अश्ली इंता रहे काम उसका है और मेरी बात माने हैं तो यह सब के सब केबल कनेक्शन परफाई है अगर आप चाहत तो टीवी बन रहे हैं यह दुन्या की पस्तित अगर्णाशी है तो यह खत्रा पस्तित वड़ा यह है कि लगाता है तीवी के माध्यम से इस देश के बच्छों को बच्छन में जवान बनाया जाए और इस बास की घंबीर ताका आपको एहसास का होगा जब आपके घड़न कोई बुर्गटना हो जाएगी आपकी बेटी के साथ आपके बेटे को इंडिया कुने का अंक पढ़ेंगे आप बो देगे अंगर इस देश में यह शुरू हो गया है बारे-बारे तान की बच्छे तेरे-तेरे तान की लगजिना तैस्फोल गुलेशन करते हैं उनके माला आप भेजते हैं उनको पढ़ने के लिए और रोगज़ने हैं कि दूशने शक्राइगे और सई बच्छों के इंड्रवियों आए हैं उसमें इंडिया कुदे मैं तो अंदर के कांप रया कि चारूरा है इस देश को यह समय ने देखा है अम्रीका में होता है यूरोप में हो आपको ऐसे धेरों स्कूल में लेंगे जहां पर रूर्वियों को पढ़ाए जाता है तो ग्यारे बारे तेरे साल में मावन दी उनी बच्चियों के लिए अलगते स्कूल है उनको ठिखा जाता है कि बच्चे को कैसे पाना चाहिए उसकी परदर इस यहाते करनी चाहिए क्य क्यों हुआ है? फ्री सेक्ट जो फ्री सेक्ट और फ्री सेक्स अधिकेशन आया वहां की कुताईजी में उसी से तब से बढ़ा सब्सक्या नाश्या है और अब वहां के लोगों को लगता है कि भारदी यह संस्युटी बहुत इच्छी है में बहुत सारी दोस्कंदीना है उ कुछ रात दिन चिंता खाये रही है कि पता नहीं बेटी कर जाओगा बेटे कर जाओगा शायदी कोई ऐसी लड़की आपको अपनी काम मिले जो शायदी के पहनी दो-तीन बार एवर्शन ना करा चुकी हां इस पर हथिये वक गंबीर आ है ऐसी लड़की शायदी आपको मिल अब भारत के अब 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 यह कि अमरीका में और टेशा कि बिल क्रिंटन इतना बड़ा पर पर्मिशन नहीं तो यह एस्ट्रामरीशन फाक मारे जाता इसको रोकने लिए भी भारत के रिश्यों ने हैं तहीं है तो जैसे ही किसी हिस्तुरी को हम इस्तुरी के रूप में लेगते हैं बेटी के रूप में रूप में शुरू करते हैं भाव बदलता है मन में पवित्टा आजाता मन में तहिमा आजाता और यह पवित्टा और कहियों की बहुत तुरानी संस्क्रकी है जिसको तोड़ने की साजिश हो रही है तेली इदन के माहत नगे टेलिविजम में आप western के इन सीरियल साते हैं। सब स्डीयल एक्स्ट्रा मयरिटील श्मयर औरूही तब कितिक और और जो कि रधाल START डॉह किकर सबानियो तो आप कितिकालीनży लाए जहए जीऺ ले़ीं से देने। क्मार शुक्रत वहीत टल सील कु Autism. किसे कहान और उसके लिए मार भार राई जगरे इसकी हस्या करवाना उसकी हस्या करवाना इसके इतलाफ खालिश करना उसके हैं तो आप सुझे आप देख जाएं बारती ये धन्तिती थी उल्टी वासे आपको दिखे जाएं या बेटी शाधी के पहले मां बने तो ये सब्सक्राइब कलंग है और बार्मान सीरियल में हर लड़ी को शाधी के पहले ही मां बनता पड़े क्यों दिखा रहे हैं ताथी भारत के लोग भी धिल्टेटी वासे पहले हैं हमारी मां बहें बेटिया पर जलना अपुरक्शित होना ये ही चाहते हैं इस देश्की एक गहने लेते बेटी प्रक्शन निकलने में भुष्वि पहला हो जाएगी अब इसी तरह के फिल्ना शिक्राइगे लिए इसी विए आप लोग इसको जल्दी से जल्दी बहएं कर दीए और आप में इसको बंद किया तो शानधी आएगी आपके घर में तंस अश्रील कामें, शेक्स की वंगरेगी में हम सब सकते चले जाने दिये दिये, वो सब बताओ, बरत सकता है, प्रोग सकता है, और हारिया इस बास कर गंदीर साथे जांदी जी, का जाता है और अच्छा इस प्रिया सुसप गया, कि करेक्टर इस लौग सेथी, पीवी रखार र अधिर बिम्हेदार नाजिब बनाना इस दिनी आता, प्रियुशन काम, तो जिनको तंसकार देना नहीं आता, जिनको बच्चों को चरिश्मिकी तिछा देने की आती, वो माबाप न बने काम, कब दिन भारत को बोजा दो माबाप, और अगर आप माबाप बने हैं, तो उसक अपने बच्चों को तारिश्मिकी तिछा देने, अपने बच्चों को तारिश्मिकी तिछा देने, अपने बच्चों को संस्क्रती पढ़ें, अपने बच्चों को भारतियसा देने, अपने बच्चों को संधीर सिखाएं, अपने बच्चों को कला सिखाएं, पेंटिंग सब्सक्राइब दूसरी तरफ अमरीकी तावनों का फूरी तरह से खरीजना बन फिर सब्सक्राइब खागी पहनेंगे और अपने घर में बन सके उतना ये केबल करेक्शन को भिकानेंगे और केबल करेक्शन को निकाल कर घर-घर को मुट सकराएंगे बारतिय पंजिक्रती वो फिर से मापक रही है। यह कुछ-कुछ काम है जिनको हर यक्ति अगर करे तो इस देश का कुछ भी नहीं लिगाव पाएगा अमरीका और हम बचे रहेंगे अमरीका के दुछ परभाव से, हम बचे रहेंगे जुदोप के दुछ परभाव से यही आपसे मैं कहने आया था, और आपसे दुछ मानने आया था, वो मानने नहीं आया, किसी पारटी से मेरा कोई रिष्टा रही है, और नहीं आपसे लोग मानने आया, आपसे संकल्द मानने आया, वो भी अपने लिए नहीं इतराश के था, आपका संकल्द चाहिए, एक तो जो आप हुएशा फृदेशी इसतagemार करें, ये संसल चाहिए, अमरी की सामार का भढ़िशकार करें, ये संसल चाहिए, और आप वोजयोत परदेशी TV चैनल बंद खाल करेंगें जाना है कि दिए अधिल करी अधिल पिखना हैं और वारत है और शुक्त प्रभारत करें हैं तो भारत में पहले वैचारी क्रांथी करेंगें और इसी क्रांटी के लिए हम्वों की आदादी बचावान गुर्णशना आए तो आपको मैं निवेदन करने आना कि आदादी बचावान गुर्णशना आएगा और जो लोग अंकल इले के लिए गोप्रवया अपमे इस्थान में खड़े हो जाए आप मेरे पीछे कहेंगे भाकर चाहिए मैं आपसे जो कुछ कहूँगा आप उसको दुहराइंगे और देहनें जहां मैं कहूँगा कलूँगा वहां बेहनें कही जी कलूँगी इसका षाह पछे ञेड़ी और हमलो耘 गंबीर हसाथिए यह दंगर द्रहणें वो ये मैं संकर्व कर रहा हूं कि अपने राश्ट की आर्थिक आजादी, राजनेतिक संप्रभुता और तांस्कृतिक अत्मिताकी रच्षा करने के लिए अपने जीवन में अधिक से अधिक स्वधेशी सामानों का ही इस्तेमाल करूंगा अमरीका जैसे देशों में मेरे राश्ट पर जो पावंदियां लगाई हैं और भारत का जो अपमान किया है उसको ध्यान में रखते हुए मैं संकल्प करता हूँ कि कभी वी किती भी अमरीकी कंपनी का कोई सामान नहीं खरी दूँगा सेथी कोला, कोका गोला, कॉलल गेट, जॉंसन एंजोन स्वन, सॉप्कर एंग गेंबुल आदी अमरीकी कंपनी कंपनी का कूरी पाकत से वहिश्कार करूंगा अपने राश्व की तांस्कृतिक अत्मिता को बचाने के लिए मैं संकर्च करता हूँ कि परदेशी TV चैनल और सिनेमा का यथा सक्ती वहिश्टार करूँगा अपनी से बचाने करदा हुआ करता हुआ है